तो हमारे YouTube channel study tips पर आशा करता हूं आप अपने और अपने परिवार का ख्याल बखूबी रख रहे होंगे। दोस्तों आज है 2 जून 2021 और आज के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs बन सकते हैं वो मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं। आज मैं इस वीडियो में क्या करने वाला हूं तो वो आपको बता देता हूं। इस वीडियो में मैं current affairs तो करता ही हूं, उसके साथ ही साथ जो भी इम्पोर्टेंट फैक्ट बन सकते हैं जो कि स्टैटिक पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं और एग्जामिनेशन में उन सब क्वेश्चंस को पूछा जाता है तो आपके लिए वो बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। आपको क्या करना है, वीडियो एंड तक देखना है ताकि आप इस वीडियो का पूरा फायदा उठा सके। एक बात आपको बता दूं कि आपको अगर इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल को से जुड़ना होगा और पीडीएफ के लिए टेलीग्राम चैनल से जुड़ना ना भूलें। उसके लिए टेलीग्राम चैनल का लिंक हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया जाएगा। आप वहां से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके टेलीग्राम से पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों चलते हैं हम अपने सेशन की ओर। देखिए हमारा हमारा पहला क्वेश्चन है कि global day of parents, global day of parents कब मनाया गया? तो ग्लोबल डे ऑफ पेरेंट्स मनाया गया एक जून को। किस कितने जून को? एक जून को मनाया गया ग्लोबल डे ऑफ पेरेंट्स, यानी कि पेरेंट्स के लिए जो ग्लोबल डे है वो मनाया गया एक जून को। अच्छा, ये जो ग्लोबल डे ऑफ पेरेंट्स मनाया जाता है एक जून को वर्ल्ड वाइड, लेकिन अगर इंडिया की बात करें पेरेंट्स डे इंडिया में कब मनाया जाता है? तो पेरेंट्स डे इंडिया में मनाया जाता है पच्चीस जुलाई को। कब मनाया जाता है? पच्चीस जुलाई को इंडिया में मनाया जाता है पेरेंट्स डे, लेकिन एक जून को मनाया जाता है ग्लोबल डे ऑफ पेरेंट्स। इस बार ग्लोबल डे ऑफ पेरेंट्स की थीम क्या रही है? तो appreciate all parents throughout the world, यानी कि appreciate all parents throughout the world इसकी थीम रही है। एक जून 2021 को मनाया गया ग्लोबल डे ऑफ पेरेंट्स। इकतीस मई को कौन सा डे मनाया गया? वर्ल्ड नो टोबैको डे, बहुत ही इंपॉर्टेंट डे है, आपको याद रखना है, विश्व तंबाकू निषेध दिवस। ठीक है, अगला है उनतीस मई को कौन सा दिवस मनाया गया? तो उनतीस मई को मनाया गया था माउंट एवरेस्ट डे और विश्व पाचन स्वास्थ्य दिवस, यानी कि world health digestive health day. ठीक है, और चौबीस मई को कौन सा डे मनाया गया था? चौबीस मई को मनाया गया था कॉमनवेल्थ डे। हम लोगों ने सारे डेज को एक एक करके अच्छे से रिवीजन किया है, तो आपको उन सारे डेज को याद रखना है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन है, डब्ल्यू एच ओ के द्वारा टोबैको कंट्रोल के लिए अपने उत्कृष्ट योगदान के लिए किन्हें W H O director general special recognition award से सम्मानित किया गया है? ये हैं डॉक्टर हर्षवर्धन साहब, जिन्हें इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। किन किस इसको किस इनको किस कर के लिए किया गया है? तो टोबैको कंट्रोल के लिए। टोबैको कंट्रोल में अपने उत्कृष्ट योगदान देने के लिए इसे डब्ल्यू एच ओ के द्वारा ये अवार्ड से सम्मानित किया गया है डॉक्टर हर्षवर्धन साहब को। ये क्या है, हमारे हेल्थ मिनिस्टर भी हैं यहाँ के इंडिया के। ये तो हो गई। और ये किस दिन दिया गया? तो इकतीस मई, इकतीस मई को कौन सा डे था? वर्ल्ड नो टोबैको डे, जो कि मैंने बताया बहुत ही इंपॉर्टेंट डे है। वर्ल्ड नो टोबैको के डे के दिन इनको दिया गया ये अवार्ड। बात करते हैं निखिल श्रीवास्तव की, तो निखिल श्रीवास्तव को, निखिल श्रीवास्तव को भी कुछ अवार्ड से इस बार सम्मानित किया गया है, जिसे आपको याद रखना है। Michael and Sheila Held prize, ठीक है, Michael, Michael and Sheila Held prize, prize से 2021 से निखिल श्रीवास्तव को सम्मानित किया गया है। उस वहीं बात करते हैं डॉक्टर राजेंद्र कुमार भंडारी की, तो डॉक्टर राजेंद्र कुमार भंडारी को सुभाष चंद्र बोस, सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये सारे क्वेश्चंस आपको याद रखना है। सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन, ठीक है, आपदा प्रबंधन प्रबंधन दो आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है डॉक्टर राजेंद्र कुमार भंडारी को। विश्वभूषण हरिचंदन साहब को कौन सा पुरस्कार दिया गया है? तो कलिंग रत्न सम्मान, ठीक है, कलिंग रत्न सम्मान, रत्न सम्मान दिया गया है विश्वभूषण हरिचंदन को, और ये आंध्र प्रदेश के गवर्नर भी हैं, आंध्र प्रदेश के गवर्नर भी हैं विश्वभूषण हरिचंदन साहब, ठीक है। यहां से आपको ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स याद रखने हैं। Stray star gazing the players in my life किसकी लिखी हुई बुक है? तो ये जो बुक है दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है, रवि शास्त्री के द्वारा लिखा गया ये बुक, इनकी फर्स्ट बुक है, ये इनकी फर्स्ट बुक है star gazing the players in my life, ये इनकी फर्स्ट बुक है, डेब्यूट बुक है। तो इनको याद रखना है कि star gazing the players in my life किसकी इनकी बुक है, रवि शास्त्री की। वही बात करते हैं सौरभ गांगुली की ऑटोबायोग्राफी यानी कि आत्मकथा कौन सी है, तो सौरभ गांगुली की है दोस्तों, आपको याद रखना है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, इन सारे प्लेयर्स का पूछ लिया जाता है, है ना, आपसे पूछ लिया जाएगा कि सौरभ गांगुली का कौन सा है, वीवीएस लक्ष्मण का कौन सा है, तो ये सब जब आपसे पूछा जाएगा तो आपको सारे का जवाब देना है। तो, तो देखिए सौरभ गांगुली का कौन सा है, a century is not enough, a century is not enough Sourav Ganguly की आत्मकथा है, a century is not enough, आपको याद रखना है सौरभ गांगुली की आत्मकथा। वहीं बात करते हैं वीवीएस लक्ष्मण की, तो इनकी है 281 and beyond, 281 and beyond VVS Laxman के हैं। और सचिन तेंदुलकर ने अभी हाल ही में अपनी आत्मकथा को रिलीज किया था, जिनका नाम है playing it my way, playing it my way, ठीक है। आपको इन सारे बुक्स को याद रखना है, बहुत ही है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा ही बनेगा, प्लेइंग इट माई वे, ठीक है, आपको इसे याद रखना है। अगला क्वेश्चन हम चलते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है, एक मिनट, हम्म, अगला क्वेश्चन है, फॉर्मर डेनिश प्राइम मिनिस्टर जिनका हाल ही में निधन हो गया उनका नाम है। तो इनका जो कि एक डेनिश प्राइम मिनिस्टर यानी कि डेनमार्क के प्राइम मिनिस्टर थे और इनका निधन हो गया है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनता है, तो इस कारण से इनका नाम है पॉल स्क्लूटर, ठीक है, पॉल स्क्लूटर ये डेनमार्क के प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं और इनका निधन हो गया है। तो ये, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है, आपको याद रखना है पॉल स्क्लूटर कौन थे, तो ये डेनिश प्राइम मिनिस्टर थे, आपसे पूछ लिया जाएगा। बात करते हैं वहीं मेटे फ्रेडरिक्सन की, तो ये अभी डेनमार्क के प्राइम मिनिस्टर हैं, ये अभी डेनमार्क की प्राइम मिनिस्टर हैं और सबसे कम उम्र की प्राइम मिनिस्टर हैं दोस्तों, 41 इयर्स इसका हो, इनका हो रहा है, ठीक है। तो आपको ये भी याद रखना है, सबसे कम उम्र की प्राइम मिनिस्टर मेटे फ्रेडरिक्सन है वहां पर, 41 इयर्स इसका अभी एज हो रहा है और ये भी डेनमार्क की प्राइम मिनिस्टर अभी यही है, डेनमार्क की रिसेंट में प्राइम मिनिस्टर अभी यही हैं। यहीं पर बात करते हैं कॉलिनेट मोकासो, तो ये भी रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो के प्राइम मिनिस्टर अभी नियुक्त किए गए थे इन्हें, और ये अभी current affairs में अभी हम लोगों ने अपने वीडियो में किया था। बात करते हैं मार्क रूट की, तो ये नीदरलैंड के चौथे बार प्रधानमंत्री बने हैं, ठीक है, चौथे बार प्रधानमंत्री मार्क रूट साहब बने हैं, तो आपको ये भी याद रखना है। हमारा अगला क्वेश्चन है, विश्व के सबसे पहले नैनो यूरिया लिक्विड किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहला, ऐसे भी हम जानते हैं कि पहला, फर्स्ट, प्रथम जो भी होता है वो इंपॉर्टेंट होता ही है, तो ये याद रखना है कि विश्व का सबसे पहला नैनो एक यूरिया लिक्विड के रूप में बनाया गया है, जो फर्टिलाइजर है, जो उसको बनाया गया फर्टिलाइजर कंपनी है, तो इसके द्वारा नैनो यूरिया लिक्विड वो भी, वो भी विश्व का पहला किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो लॉन्च किया गया है हमारे इंडिया के, हमारे इंडिया का इफ्को के द्वारा, ठीक है, इफ्को के द्वारा। और ये इफ्को का, अगर इफ्को की बात करें तो इसका फुल फॉर्म होता है Indian farmers fertiliser cooperative limited, Indian farmers fertiliser cooperative limited, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है इफ्को का? नई दिल्ली में है। और इसका फाउंडर, इसका स्थापना कब हुआ था? 3 नवंबर 1967 को। बात जब भी आती है किसी भी टॉपिक से रिलेटेड, किसी भी करंट से रिलेटेड अगर कोई टॉपिक आता है तो उससे रिलेटेड सारे फैक्ट को याद रखना जरूरी है, क्योंकि एग्जाम में वहां से भी क्वेश्चन आजकल बनता है। तो, तो इफ्को का स्थापना कब हुआ था? 3 नवंबर 1967 को। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? दिल्ली में। अभी बात करते हैं इसके चेयरमैन कौन है, तो इसके, इनके चेयरमैन इफ्को के हैं बी एस नकाई साहब, ठीक है, बी एस नकाई साहब। और अगर इसके एम डी और सी ई ओ की बात करें तो यू एस अवस्थी इनके एम डी और सी ई ओ हैं, ठीक है। और ये जितने भी आपको दिख रहे हैं एग्रियम, सी एफ इंडस्ट्रीज होल्डिंग और पोटास कॉर्पोरेशन, ये वर्ल्ड वाइड लेवल के फर्टिलाइजर, टॉप फर्टिलाइजर कंपनीज हैं, ठीक है। आपको यहाँ से ये याद रखना है। अगला है सी आई आई प्रेसिडेंट के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया? तो सी आई आई यानी कि confederation of, confederation of Confederation of of Indian Industries, ठीक है, Confederation of Indian Industry CII के चेयरमैन यानी कि प्रेसिडेंट के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया है? तो ये हैं टीवी नरेंद्रन, जो कि अभी टाटा स्टील के एमडी, मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ भी हैं टीवी नरेंद्रन। इनको अभी सीआईआई के प्रेसिडेंट के रूप में नियुक्त किया गया है। ये किनको किनको ये करेंगे, क्या बोलते हैं कि रिप्लेस करेंगे? अभी कौन कौन थे अभी यहाँ सीआईआई के चेयरमैन? तो सीआईआई के चेयरमैन जो थे अभी पीसी मोदी थे, ठीक है, आपको याद रखना है पीसी मोदी साहब सीआईआई के चेयरमैन थे और ये जो हैं पीसी मोदी नहीं थे, ठीक है, आपको पीसी मोदी तो कहीं और के चेयरमैन हैं। तो यहाँ पर बात करते हैं कि सीआईआई के चेयरमैन अभी कौन थे, ठीक है, सीआईआई के चेयरमैन थे उदय कोटक, ठीक है, उदय कोटक, आपको याद रखना है ये उदय कोटक, उदय कोटक। अच्छा, उदय कोटक जो है ये कोटक महिंद्रा, कोटक महिंद्रा बैंक लिमिटेड के एमडी भी हैं, ठीक है, और ये अभी अभी ये सीआईआई के प्रेसिडेंट थे और इनको अभी रिप्लेस करेंगे, कौन करेंगे? तो इनको रिप्लेस करेंगे टीवी नरेंद्रन उदय कोटक को, ठीक है, आपको ये याद रखना है। अगला देखिए यहीं पर है कि सुभाष कुमार, सुभाष कुमार जो कि ओएनजीसी के, अभी ओएनजीसी के हेड इन्हें नियुक्त किया गया है, ओएनजीसी का हेड अभी इन्हें नियुक्त किया गया है। वहीं पर बात करते हैं कि मुखमीत एस भाटिया, तो मुखमीत एस भाटिया को ईएसआईसी, ईएसआईसी का डीजी महानिदेशक के रूप में, ईएसआईसी का महानिदेशक के रूप में इन्हें नियुक्त किया गया है। वहीं उर्जित पटेल साहब को क्या अभी एडिशनल डायरेक्टर भी बनाया गया है ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज का, ठीक है, उर्जित पटेल को अभी एडिशनल डायरेक्टर बनाया गया है, एडिशनल डायरेक्टर बनाया गया है ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज का। आपको आपको यहाँ से इन सारे फैक्ट्स को याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, आरबीआई ने किस बैंक के लाइसेंस को रद्द कर दिया है? तो आरबीआई ने शिवाजी राय राव भोसले सहकारी बैंक के लाइसेंस को रद्द कर दिया है। शिवाजी राव भोसले सहकारी बैंक के लाइसेंस को रद्द कर दिया है। और ये इस जो है इसको क्यों रद्द किया है, है ना, तो कुछ कारण होगा। तो ये जो इसका कारण है कि इसके पास अभी एडिक्वेट अमाउंट में, ठीक है, एडिक्वेट अमाउंट में कैपिटल नहीं था, जो कि आरबीआई के जो रेगुलेशन, रूल्स एंड रेगुलेशन को है ये क्या कर रहा था, फुलफिल नहीं कर रहा था, ठीक है, जिस कारण से कि जैसे banking regulation, banking regulation act उन उन्नीस सौ उनचास, ठीक है, बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट उन्नीस सौ उनचास के तहत ये इन रेगुलेशंस को फुलफिल नहीं कर रहा था, जिस कारण से कि शिवाजी राव भोसले सहकारी बैंक को क्या किया है, इनके लाइसेंस को रद्द कर दिया गया है आरबीआई के द्वारा। ये जो आप देख रहे होंगे यहाँ पर Saraswat cooperative bank, Cosmos cooperative bank और Shamrao Vitthal cooperative bank, SBC bank, तो ये जो है टॉप थ्री, टॉप थ्री इंडिया के टॉप थ्री कोऑपरेटिव बैंक है, आपको ये याद रखना है। Saraswat cooperative, Cosmos, Cosmos cooperative और समराव, समराव को Vitthal cooperative bank top three cooperative bank है। बात करते हैं आरबीआई की, तो आरबीआई जो कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, इनका जो हेडक्वार्टर है वो मुंबई में है। पूछा जाता है ये इन क्वेश्चंस को, इसीलिए आपके लिए ये करवाया जा रहा है। आरबीआई के हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में। अभी इसके जो गवर्नर हैं वो कौन है? शक्तिकांत दास। और गवर्नर को छोड़ के चार डेप्यूटी गवर्नर होते हैं यहाँ पर, तो उनका नाम क्या है? T Ravishankar, M K Jain, M D Patra और एम आर राव। आपको याद रखना है कि डेप्यूटी गवर्नर्स कौन है? T Ravishankar, M K Jain, M D Patra and M R Rao, याद रखना है आपको। अगला क्वेश्चन है, आप अपने पहले यूरोपियन इनोवेशन सेंटर, ठीक है, अपने पहले यूरोपियन, देखिए मैंने पहले भी बताया है कि जो पहला, प्रथम, फर्स्ट जो भी होता है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो अपना पहला यूरोपियन इनोवेशन सेंटर किसको, किस संस्था के द्वारा खोला गया है? अपना पहला, तो टीसीएस के द्वारा पहला यूरोपियन इनोवेशन सेंटर खोला गया है। टीसीएस, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज, ठीक है, इसके द्वारा यूरोपियन इनोवेशन सेंटर, और कहां खोला गया है? तो नीदरलैंड में, ठीक है, नीदरलैंड में। याद रखना है कि नीदरलैंड, नीदरलैंड की कैपिटल है एम्स्टर्डम, नीदरलैंड का कैपिटल है एम्स्टर्डम, और यहीं पर ये यूरोपियन इनोवेशन सेंटर को खोला गया है, ठीक है। और ये क्या करेगा? ये करेगा कि डिजिटल टेक्नोलॉजी को यूज करने में हेल्प करेगा, डिजिटल टेक्नोलॉजी को यूज करने में हेल्प करेगा कंपनीज को, यूनिवर्सिटीज को, और भी बहुत बड़े-बड़े जो टेक कंपनीज है उनको ये हेल्प करेगा डिजिटल टेक्नोलॉजी यूज करने में, उनके सस्टेनेबिलिटी को बनाए रखने में ये यूरोपियन इनोवेशन सेंटर मदद करेगा, जो टीसीएस का अपना पहला इनोवेशन सेंटर है यूरोपियन। और यूरोप में कहां पर? तो नीदरलैंड में। नीदरलैंड का कैपिटल कहां है? एम्स्टर्डम। और यहां करेंसी क्या चलती है? तो यूरो, ठीक है, आपको याद रखना है। बात करते हैं इन्फोसिस की, तो इन्फोसिस के अभी चेयरमैन कौन है? इन्फोसिस के चेयरमैन है अभी सलील पा-, ए, इन्फोसिस के चेयरमैन तो अभी नंदन नीलेकणी है, ठीक है, नंदन नीलेकणी इन्फोसिस के चेयरमैन है नंदन नीलेकणी। अच्छा, ये तो हो गए चेयरमैन, लेकिन एमडी और सीईओ कौन है इन्फोसिस के? तो सलील पारेख, याद रखना है सलील पारेख। आपको वीडियो देखना है, ठीक है, वहां से इन, इन पॉइंट्स को आपको नोट कर लेना है ताकि आप आगे इसे याद रख पाएं, ठीक है। एचसीएल टेक्नोलॉजी के कौन है? एचसीएल टेक्नोलॉजी के अभी जो एमडी हैं वो है शिव नादर, ठीक है, आपको याद रखना है शिव नादर।
शिव नादर एमडी हैं। और अगर सीईओ की बात करें तो सी विजय कुमार, सी विजय कुमार इनके सीईओ हैं किसके, एचसीएल टेक्नोलॉजी के। विप्रो टेक लिमिटेड की बात करें तो विप्रो लिमिटेड के रिषद प्रेमजी अभी विप्रो के चेयरमैन है, ठीक है, रिषद प्रेमजी अभी विप्रो के चेयरमैन है, ठीक है, आपको ये याद रखना है, रिषद प्रेम जी। सारे पॉइंट्स को आप क्या करेंगे, नोट कर लेंगे ताकि आप इसे आगे इसे रिवीजन कर पाएं। हमारा अगला क्वेश्चन है, अंकुर योजना की शुरुआत किस राज्य सरकार के द्वारा की ग-, किया गया है? तो अंकुर योजना की शुरुआत मध्य प्रदेश के सरकार के द्वारा किया गया। इस योजना के तहत क्या किया जाएगा? इस योजना के तहत मानसून के समय में पेड़ लगाने के लिए लोगों को प्रोत्साहित किया जाएगा और जो लोग पेड़ लगाएंगे उनको क्या किया जाएगा, अवार्ड भी दिया जाएगा, ठीक है, अवार्ड भी दिया जाएगा। कौन सा अवार्ड दिया जाएगा? प्राण वायु पुरस्कार, प्राण वायु पुरस्कार, प्राण वायु पुरस्कार दिया जाएगा, ठीक है। तो प्राण वायु पुरस्कार जो दिया जाएगा तो लोगों को क्या करना होगा कि मानसून के समय पेड़ लगाना होगा, पेड़ पौधे लगाने होंगे और उनका एक पिक क्लिक करके 30 दिन तक उन पेड़ों को क्या करना होगा कि, कि उनके रखरखाव को उस पर पानी देकर 30 दिन बाद उस पेड़ का फिर से पिक लेना होगा, उनके साथ अपना पिक लेना होगा और उसे राज्य सरकार के द्वारा जो अंकुर योजना है उसके तहत उसे पिक को दे भेजना होगा। फिर प्राण वायु पुरस्कार के लिए लोग चयनित होंगे और पुरस्कार दिया जाएगा। उसके लिए क्या करना होगा, एक ऐप है, ठीक है, उस ऐप को जिस, जिस ऐप का नाम है वायुदूत ऐप, ठीक है, जिस ऐप का नाम है वायुदूत ऐप, आपको याद रखना है। ये अगर पूछ लिया जाए ऐप एंड पोर्टल्स में तो वायुदूत ऐप किसके द्वारा लॉन्च किया गया है, तो मध्य प्रदेश की सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है। अंकुर योजना में अपने रजिस्ट्रेशन करने के लिए वायुदूत ऐप को लॉन्च किया गया है मध्य प्रदेश के गवर्नमेंट के द्वारा। मध्य प्रदेश का सीएम कौन है, शिवराज सिंह चौहान, और यहाँ की जो गवर्नर है वो है आनंदीबेन पटेल। उत्तराखंड की बात करें तो यहाँ के गवर्नर हैं बेबी रानी मौर्य, ठीक है, आपको ये याद रखना है। छत्तीसगढ़ का और महाराष्ट्र का बात करें तो आपको ये सारे फैक्ट मैं ब-, बताते चलता हूं, आपको सीएम और गवर्नर याद रखना है हर कैपिटल का, हर, हर स्टेट का, ठीक है। चलिए बात करते हैं सीबीडीटी, ठीक है, central board of direct taxes का एडिशनल चेयरमैन का पदभार किन्हें दिया गया है। देखिए जेबी महापात्रा साहब को, अभी जो कि सीबीडीटी के ही मेंबर थे, इन्हीं को सीबीडीटी का एडिशनल चेयरमैन का पदभार दिया गया है। और ये अभी ये चेयरमैन के पदभार पर कौन थे, पीसी मोदी। मैंने बात किया था पहले पिछले अपने पिछले क्वेश्चंस में पीसी मोदी के बारे में, तो पीसी मोदी जो कि एडिशनल जो कि अभी चेयरमैन थे सीबीडीटी के, और इनके जगह पर किनको दिया जाएगा, जेबी महापात्रा को इनके जगह पर सीबीडीटी का चेयरमैन बनाया जाएगा। जेबी महापात्रा अभी सीबीडीटी के मेंबर थे और 31 मई के बाद से कौन बन जाएंगे, जेबी महापात्रा एडिशनल चेयरमैन बन जाएंगे सीबीडीटी के, central board of direct taxes के। अच्छा, बात करते हैं वहीं पर सबीर खंडवाला की, ठीक है, सबीर खंडवावाला की।
तो दोस्तों आपको ये सारे फैक्ट्स याद रखने ही रखने हैं, ठीक है। तो सबीर खंडवा वाला कौन है और चिंतन वैष्णव कौन है? तो देखिए सबीर खंडवा वाला जो है बीसीसीआई के, बीसीसीआई के anti corruption, anti corruption unit के चीफ हैं, ठीक है, इसे याद रखना है। बीसीसीआई के anti, anti corruption, anti corruption, anti corruption unit के चीफ हैं। दूसरा चिंतन वैष्णव जो है, चिंतन वैष्णव कौन है? तो चिंतन वैष्णव जो कि अटल इनोवेशन मिशन, ठीक है, अटल इनोवेशन मिशन के मिशन डायरेक्टर है, अटल इनोवेशन मिशन के मिशन डायरेक्टर इन्हें नियुक्त किया गया है। वहीं बीसीसीआई के anti corruption chief, anti corruption unit का चीफ किसे नियुक्त किया गया है? सबीर खंडवा वाला को। पीसी मोदी अभी सीबीडीटी के चेयरमैन थे, इन्हें अभी रिप्लेस करेंगे जेबी महापात्रा, ये यहाँ के चेयरमैन थे। यहाँ से हो गया इतना हमारा जो भी फैक्ट बन सकता था हम लोगों ने किया। चलिए एक बार इस इन फैक्ट को देख लेते हैं कि जो ये मध्य प्रदेश के योजना के बारे में जब बात हुआ था कि मध्य प्रदेश में अंकुर योजना की शुरुआत की गई है, तो मध्य प्रदेश के कुछ योजनाओं के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। हम लोग अपने वीडियो में सारे जितने भी योजना के बारे में बात आता है उनके बारे में हम अपने वीडियो में बात करते हैं। तो मध्य प्रदेश का योजना है जो इंपॉर्टेंट योजना आपको याद रखना है, पंख अभियान, ठीक है, पंख अभियान। पंख अभियान किस लिए लॉन्च किया गया था? तो जो गर्ल्स होते हैं, ठीक है, जो गर्ल्स होती हैं उनके प्रोटेक्शन के लिए पंख अभियान लॉन्च किया गया था। किसके द्वारा? मध्य प्रदेश की सर-, सरकार के द्वारा। एक मास्क अनेक जिंदगी, एक मास्क अनेक जिंदगी अभियान भी यहीं पर लॉन्च किया गया है। एक मास्क अनेक जिंदगी मध्य प्रदेश की सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया था, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये सब योजनाएं हैं, पूछा जाता है एग्जाम में, एक मास्क अनेक जिंदगी। वहीं पर इंतजार आपका अभियान, इंतजार आपका अभियान ये भी मध्य प्रदेश के गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया था, इंतजार आपका अभियान। वहीं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट योजना है जीवन शक्ति योजना और जीवन अमृत योजना, जीवन शक्ति योजना और जीवन अमृत योजना। आपको इन सारे योजनाओं को याद रखना है जो कि मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया है, ठीक है, जीवन शक्ति और जीवन अमृत, ये सारे योजनाएं हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो, आज का यही करंट अफेयर समाप्त होता है। आपको हमारा इन्फॉर्मेशन कैसा लगता है? अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपके, आपको ऐसे ही यूजफुल वीडियोज की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे चैनल, हमारे वीडियोज को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें दोस्तों। तो हम मिलेंगे कल आपके साथ नए करंट अफेयर्स के साथ इसी शो में सात बजे, सात बजे मॉर्निंग में, ठीक।